लीजिए सुनिए आज की कहानी, Meri Diwali, मेरी यानी गरिमा की आवाज में। दिवाली का नाम सुनते ही जैसे रोम रोम खुशी से झूम उठता है। सच, बचपन कितना प्यारा होता है, पर मैंने प्रण लिया कि मैं कभी भी अपने अंदर का बचपना खोने नहीं दूंगी। बात उस दिवाली की है जब मैं अपने बेटे के घर गई, अपनी नन्ही सी जान अपनी पोती के पास। उसे देखकर मुझे अपना बचपन याद आ जाता। वैसे ही घुंघराले बाल, बड़ी बड़ी कौतूहल भरी आंखें, हर दम कोई ना कोई सवाल लिए मेरे पास आ जाती। मैं दिवाली से एक हफ्ते पहले ही पहुंच गई। घर की साफ सफाई तो अर्बन क्लैप वाले ही कर गए थे। सच, मुझे भी अगर ऐसी सहूलियत सालों पहले मिली होती तो दिवाली पर और अधिक एंजॉय कर लेती। हम दिवाली की शॉपिंग करने के लिए पास के मॉल में गए। सब कुछ बहुत सुंदर और परफेक्ट, पर मिट्टी के दिए, लक्ष्मी गणेश की मूर्तियों में वो दिवाली की फील नहीं आ रही थी। मैंने कहा कि क्यों ना हम लोकल मार्केट से शॉपिंग करें, पर लोकल मार्केट कहाँ लगती है किसी को पता ही नहीं था। फिर मेरे लिटिल स्टार ने झट से गूगल किया और हमें पता चला कि यहीं पास में ही यहाँ की सबसे पुरानी बाजार है। वहां पहुंचकर बचपन जीवंत हो गया। रिया इतनी भीड़ देख के हतप्रभ रह गई। दादी, इट्स ऑसम। हाँ बेटा, दिवाली इज ऑलवेज ऑसम। हमने मिट्टी के इम्परफेक्ट दिए खरीदे, खुलिया चुकिया ली तो रिया ने फर्स्ट टाइम खरीदी थी। दादी, ये मिट्टी के पॉट्स क्यों लिए हैं? बेटा, दिवाली की शाम को तुम इसमें लावा, चूड़ा, खील बताशे भरना। It brings good luck for your family. Wow दादी। फिर मैंने सर मटकाने वाली सेठ सिठानी खरीदे, गुल्लक ली, छोटा सा मिट्टी का घर भी लिया, तिल का तेल, अल्पना बनाने के लिए चावल का आटा, रंगोली के रंग, कपूर, चंदन, लड्डू बनाने के लिए तिल, गुड़, बेसन, भूरा। हम मुझसे खुश तो आरती थी, मेरी बहू। मॉम, मैं तो भूल ही गई थी ये सब। थैंक्स मेरा बचपन याद दिलाने के लिए। फिर तो एक्साइटमेंट और बढ़ गया। फिर ली हमने झाड़ू, और रिया वो तो हर तरफ सब कुछ खरीदना चाहती थी, तरह तरह के कैंडल्स, कंदील, बट नो इलेक्ट्रिक लाइट्स। रोहन बोला, क्यों ठीक है ना मॉम? बिल्कुल ठीक। मैंने हमेशा से ही घर दिए और कैंडल से ही सजाए थे। अब बारी आई दिवाली गिफ्ट्स देने की। अरे मॉम, ऑनलाइन मंगवा लेंगे।
नहीं नहीं, गिफ्ट सिर्फ नाम के लिए मत दो। फिर मैंने खूबसूरत शीशे के जार्स लिए और ढेर सारे ड्राई फ्रूट्स। रिया ने डेकोरेशन का सामान भी लिया। हम सब ने रात को जार्स पर खूबसूरत दिवाली के स्टिकर्स लगाए और शीशे भी लगाए और फिर उसमें भरे ड्राई फ्रूट्स। सच बहुत खूबसूरत लग रहे थे। धनतेरस के दिन हम सब ने लक्ष्मी गणेश की मूर्ति ली और मैंने सबको चांदी के सिक्के से टीका किया, दीप जलाया और आरती की और हम फिर से उसी लोकल बाजार में पहुंच गए। बर्तनों की जगमगाहट से त्योहार का रंग और चढ़ गया था। हमने सुंदर सुंदर स्टील के बर्तन लिए और रिया ने एक छोटा सा ग्लास लिया। बोल रही थी दूध पिएगी उसमें। She was so happy. घर पहुंचकर हमने चावल की खीर खाई। अगले दिन मैंने सबको सूर्योदय से पहले ही उठा दिया और हम सबने तिल का तेल लगा के स्नान किया। रिया के इस पर क्वेश्चन स्टडी थे और मेरे आंसर्स। इस दिन भगवान श्री कृष्ण ने नरकासुर का वध किया था और सोलह हजार स्त्रियों को उसके बंधन से मुक्त कराया। इसलिए स्त्रियां सोलह श्रृंगार करती हैं, जिससे वो बहुत ब्यूटीफुल हो जाती हैं। सच दादी, मॉम भी करेंगी? हाँ बेटा, मॉम, मैं, तुम सब तैयार होंगे। हम सब ने नए कपड़े पहने और शाम को चौमुखा दीपक जलाया। फिर मंदिर, किचन, पेड़ के नीचे, गार्डन में सब जगह दीपक जलाए। रिया को यह सब देखकर बहुत एक्साइटिंग लग रहा था। दिवाली की शाम को जब रिया तैयार हुई तो बिल्कुल छोटी सी एंजल लग रही थी। सच, दिवाली पे ऐसी रौनक लगी कि मन खुश हो गया। पूजा के बाद हम सब नेबर्स को गिफ्ट देने गए। फिर हम सबने ताश भी खेला। इसका भी एक अलग ही मजा था। भूख लगने पर सबने लड्डू खाए और पटाखों की गड़गड़ाहट के बीच जब मेरी नींद टूटती तो मैं मन में बोलती, हैप्पी दिवाली। ये थी मेरी आज की लिखी कहानी। ये कहानी आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। बाय।